हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। मैं doctor Shyam Kishore Patel, assistant professor in ITM university Gwalior. जैसा कि आप लोग फिफ्थ सेमेस्टर में है थर्ड ईयर के, मैं आप लोगों को प्लांट पैथोलॉजी सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, जिसमें कि पीपी तीन सौ ग्यारह, जिसमें कि diseases of field and horticultural crop and their management first, जिसमें कि हम केवल फील्ड क्रॉप का डिसीज पढ़ते हैं। तो आज हम यूनिट नंबर चार में डिसीजेज ऑफ सेफ्लावर पढ़ेंगे, जो कि lecture number thirty twenty three के अंदर आता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को आज के लेक्चर का आउटलाइन बता देता हूँ कि आज हम क्या-क्या पढ़ेंगे। तो फर्स्ट आता है introduction to safflower disease. Safflower disease का इंट्रोडक्शन, इसमें कौन-कौन सा डिसीज होता है और उसका इकोनॉमिक और हम क्यों पढ़ते हैं। Then what are the different objective of the today lecture, आज के लेक्चर का ऑब्जेक्टिव क्या-क्या है कि हम क्या-क्या पढ़ेंगे, क्यों पढ़ेंगे, क्यों ज़रूरी है। Then economic importance of the today, today lecture, आज के लेक्चर का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या-क्या है। Then safflower में हम आज चार डिसीज पढ़ेंगे। पहला आता है wilt, दूसरा Alternaria leaf spot, तीसरा आता है mosaic और चौथा आता है rust. इसके बाद डिसीज पढ़ने के बाद हम मैं आप लोगों को एक एक्सरसाइज दूंगा जिसको आपको कंप्लीट करना होगा। Then मैं ये बताऊंगा कि आज के लेक्चर का लर्निंग आउटकम क्या है, what are the learning outcome of the today lecture. Then आज के लेक्चर का रिसर्च स्कोप क्या है, what are the different research, research scope of the today lecture. Then I also quoted the reference from where I make the presentation. Last में रेफरेंस के बताऊंगा कि हम मैंने कहाँ कहाँ से मैटर इकट्ठा करके आप लोगों के लिए लेक्चर तैयार किया है। तो first introduction to safflower disease है, सेफ्लावर डिसीज का इंट्रोडक्शन। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सेफ्लावर एक ऑयल सीड क्रॉप है। कई बार हम इसको हम गार्ड क्रॉप में रूप में, के रूप में भी उपयोग करते हैं, क्योंकि इसमें कांटे पाए जाते हैं, स्पाइन पाए जाते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया ही है कि इंडिया में ऑयल सीड और पल्स का बहुत ज़्यादा कमी होता है, उसका प्रोडक्शन बहुत कम होता है और मैक्सिमम, अ, हम इंपोर्ट करते हैं ऑयल सीड और पल्स क्रॉप को बाहर की कंट्री से, जिससे कि हमारा बहुत सारा जो इंडियन करेंसी होता है फॉरेन एक्सचेंज के रूप में चला जाता है। तो इसलिए, अ, भारत सरकार का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मेन एम्फेसिस है कि फार्मर ऑयल सीड और पल्स क्रॉप उगाएं, जिससे कि ऑयल सीड और पल्स में भी इंडिया सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, आत्मनिर्भर हो जाए। तो सेफ्लावर एक, अ, बहुत ही most important oil seed crop होती है। इसमें चूँकि ये, अ, इस क्रॉप में रोग बहुत ज़्यादा लगते हैं, ए, इसमें रोग या तो वायरस के द्वारा लगते हैं, बैक्टीरिया के द्वारा लगते हैं, निमेटोड या फिर फंगस के द्वारा लगते हैं। कई बार फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर भी होते हैं जो, जो कि बहुत अधिक मात्रा में सेफ्लावर की क्रॉप को नुकसान पहुँचाते हैं, पहुँचाते हैं। तो आज के लेक्चर में हम चार डिसीज पढ़ेंगे। पहला आता है wilt, दूसरा आता है Alternaria leaf spot, तीसरा आता है mosaic और चौथा आता है rust.
Then what are the different objective of the today lecture. तो आज के लेक्चर का ऑब्जेक्टिव क्या क्या है, तो to study the various disease of sugar cane, sorry safflower. तो सेफ्लावर डिसीज में, में कौन कौन सा डिसीज लगता है उसके बारे में अध्ययन करेंगे कि उससे कितना नुकसान होता है। Then detection and identification of the pathogen, ये जो रोग लगता है कौन से पैथोजन की वजह से होता है, रोग कारक की वजह से होता है, उसको हम कैसे फील्ड पे आइडेंटिफाई करेंगे, डिटेक्ट करेंगे कि कौन सा पैथोजन कौन सा रोग उत्पन्न कर रहा है। Then to study, study the disease cycle, इसमें हम प्राइमरी इनोकुलम कौन सा है, कैसे पहली बार क्रॉप को इन्फेक्ट करता है, then secondary inoculum क्या है और कैसे ये पैथोजन होस्ट के अंदर कैसे अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट कर रहा है। Then to study the management of various diseases, तो इसमें हम पढ़ेंगे कि हम डिसीज को कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं कल्चरल मेथड के द्वारा, सीड ट्रीटमेंट के द्वारा या केमिकल मेथड के द्वारा कैसे हम कंट्रोल करेंगे इन्हें रोग को, ये हम आज विस्तृत अध्ययन करेंगे। Then economic importance of the today lecture, तो जैसा कि मैंने बताया सेफ्लावर में बहुत ज़्यादा रोग लगता है। ये रोग या तो वायरस के द्वारा लगते हैं, बैक्टीरिया, फंगस या निमेटोड, कई बार फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर भी होते हैं। तो इस रोग के द्वारा सेफ्लावर की क्रॉप को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस परसेंट जो सेफ्लावर की क्रॉप का नुकसान होता है वो रोग की वजह से होता है। यदि फार्मर सेफ्लावर क्रॉप में रोग लगने से रोक लेते हैं तो उससे फार्मर को यील्ड ज़्यादा मिलता है। यदि यील्ड ज़्यादा मिलेगा तो उस फार्मर के लिए ज़्यादा ग्रेन अवेलेबल होगा मार्केट में बेचने के लिए और उनको ज़्यादा अर्निंग होगा, जिससे कि उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज होगा। तो पहला डिसीज आता है सेफ्लावर क्रॉप में wilt, जो कि फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम फार्मा स्पेसिफिक कार्थमी के द्वारा होता है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है कि जो फंगस में जो सब स्पीसीज टाइप का रहता है उसको हम फार्म ऑफ स्पीसीज कहते हैं, जबकि बैक्टीरिया में पीबी यूज होता है जिसका फुल फॉर्म होता है पैथोवर। तो सेफ्लावर में wilt disease Fusarium oxysporum forma species Carthami के द्वारा होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीज है। इससे पौधे को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। इससे पौधे में विल्टिंग कंडीशन आ जाती है, पौधा ऊपर ही ऊपर से सूख जाता है और लगभग पंद्रह से बीस परसेंट जो क्रॉप का नुकसान होता है सेफ्लावर क्रॉप का, वो इसकी वजह से होता है, wilt ऑफ सेफ्लावर की वजह से होता है। तो नॉर्मली जो सेफ्लावर wilt में wilt होता है सेफ्लावर में, वो नॉर्मली यदि सीडलिंग स्टेज पे होता है तो उसमें जो कॉटिलेडनरी लीफ होती है, जो पहली पत्ती होती है, उसमें स्मॉल ब्राउन कलर का स्पॉट बनता है। वो या तो एक निश्चित लाइन में अरेंज होता है या फिर स्कैटर्ड होता है, मतलब पूरी पत्ती में फैले हुए रहते हैं। कई बार रिंग के रूप में इनर सरफेस में होते हैं और कई बार पत्तियां मुड़ जाती हैं, कर्व हो जाती हैं।
सिम्टम्स जो लक्षण होते हैं वो जब प्लांट छः से दस लीफ स्टेज का होता है उस टाइम उस टाइम पे जो पत्तियाँ होती हैं उनमें एलाइंग हो जाता है और उसमें बिल्टिंग कंडीशन आ जाती है, इपिनेस्टी आ जाती है। इपिनेस्टी का मतलब ये होता है कि नीचे की ओर झुक जाती है और उसमें वेस्कुलर ब्राउनिंग आ जाती है। से wilt सैफ्लावर की wilt में जो सिम्टम होता है एक्रोपिटल पैटर्न में आगे की ओर बढ़ते हैं और ओल्डर प्लांट में लेटरल ब्रांचेज में भी सिम्टम आ जाते हैं और कई बार जो पत्तियाँ होती हैं वो सूख जाती हैं और नीचे की ओर डिफोलिएशन उनमें हो जाता है, गिर जाते हैं। जो इन्फेक्टेड प्लांट होते हैं उनमें छोटे, बहुत छोटे फ्लावर्स बनते हैं, छोटे साइज़ के फ्लावर बनते हैं और उसमें ब्लॉसम टाइप का कंडीशन आ जाता है। उसमें बहुत सारे जो फ्लावर होते हैं उनमें फर्टिलाइजेशन नहीं होता और वो, वो उसमें ग्रेन नहीं बनते हैं और उसमें या तो डिस्टॉर्टेड या चाफी या स्मॉल या ब्लैकिश कलर के सीड बनते हैं। तो इस इस ये wilt ऑफ फ्लावर का लक्षण है। इसमें आपको फोटोग्राफ में दिख रहा होगा कि मतलब जब पौधा छोटा रहता है या फिर जो पत्तियाँ होती हैं येलोइश ब्राउनिंग हो जाती हैं, then उसमें जो फ्लावर बनते हैं वो भी छोटे बनते हैं। तो ये wilt ऑफ फ्लावर का मोस्ट इम्पॉर्टेंट लक्षण है डिसीज का। Then हम देखते हैं कि इसका जो पैथोजन होता है वो उसका कैरेक्टर क्या क्या रहता है। तो जो फ्यूजेरियम होता है वो जो माइसीलियम उसका होता है वो हाइलिन होता है, सेप्टेट होता है। Then ए मैक्रोकोनिडिया बनाते हैं जो कि हाइलिन होता है, स्मॉल होता है, इलिप्टिकल और कर्व होता है, सिंगल से या, या दो सेल वाला होता है। जो फ्यूजेरियम माइक्रो एंड मैक्रो दोनों टाइप के कोनिडिया बनाते हैं। तो जो माइक्रो कोनिडिया होता है वो हाइलिन, थिन वाल्ड, लाइनर, linear और कर्व और फ्यूजाइड होता है और उसमें तीन से चार सेप्टा पाए जाते हैं। इसके बाद जो फंगस होता है उसमें वो भी थिक वाल्ड होता है, स्फेरिकल और ओवल होता है, उसमें टर्नर, ये टर्मिनल और इंटरकलरी होता है। तो ये पैथोजन का करेक्टर है जो कि फ्यूजेरियम, फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम फार्मा स्पीसीज कार्थेमी। Then हम देखते हैं कि इसका डिसीज साइकिल कैसे चलता है। तो इसके डिसीज साइकिल के लिए जो फंगस होता है वो सीड में, सॉइल में या इन्फेक्टेड प्लांट डेब्रिस में लंबे समय तक डॉर्मेंट स्टेज में सर्वाइव करता है। और जो प्राइमरी स्प्रेड होता है मेनली सॉइल बर्न एक क्लेमाइडोस्पोर के द्वारा या फिर सीड में, में जो कंटेमिनेशन होता है उसके द्वारा होता है। इसका जो सेकेंडरी स्प्रेड होता है वो इरिगेशन वाटर के द्वारा या इम्प्लीमेंट के द्वारा होता है। Then हम देखते हैं इसका फेवरेबल कंडीशन क्या होता है। इसके फेवरेबल कंडीशन के लिए डिसीज जब सीवियर फॉर्म में, डिसीज के लिए जब सीवियर जब सॉइल एसिडिक कंडीशन की होती है तो उस, उसमें डिसीज ज़्यादा लगता है। यदि उन पर हम हाई डोज नाइट्रोजन और उसमें उस समय मॉइस्ट वेदर होता है और टेम्परेचर पंद्रह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, उस टाइम पे डिसीज बहुत अधिक मात्रा में लगते हैं। Then हम देखते हैं, अ, कि इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे। तो मैनेजमेंट के लिए कल्चरल पेस्ट्री में, ए, में हम सेफ्लावर को हम लो लाइंग एरिया में हम उगाने से रोकते हैं जहाँ पे पानी इकट्ठा ना हो। Then हम इन्फेक्टेड प्लांट डेब्रिस को कलेक्ट कर लेते हैं, उसको डिस्ट्रक्ट कर लेते हैं, उसको रिमूव कर देते हैं। Then हम सोरगम के साथ क्रॉप रोटेशन अपनाते हैं तो एक कल्चरल मैनेजमेंट प्रैक्टिस होता है wilt ऑफ फ्लावर को रोकने के लिए। Then यदि हम सीड को हम थायरन या केप्टान से तीन ग्राम पर केजी या carbendazim at the rate point one percent और Trichoderma viride at the rate ten gram per K G seeds से हम ट्रीटमेंट कर देते हैं तो इससे भी ये डिसीज कंट्रोल हो जाता है। इसके अलावा हम यदि हम रेजिस्टेंट वैरायटी ग्रो करते हैं जैसे कि D S H one two nine या नारी एन एच वन और P B N S forty या नारी सिक्स ए वैरायटी हैं जो wilt डिसीज के प्रति रेजिस्टेंट होती हैं। Then यदि हम carbendazim at the rate of point three percent यदि हम फील्ड में स्प्रे कर देते हैं, यदि डिसीज लग गया तो उससे भी डिसीज कंट्रोल हो जाता है। इसके बाद दूसरा डिसीज आता है Alternaria leaf spot, जो कि अल्टरनेरिया जो लीफ स्पॉट होता है अल्टरनेरिया कार्थमी के द्वारा होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डिसीज है, बहुत अधिक मात्रा में से फ्लावर की क्रॉप को नुकसान पहुंचा पहुंचाती है। तो अल्टरनेरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट पैथोजन है जो लगभग हर दूसरी क्रॉप को इन्फेक्ट करता है। तो तो से फ्लावर में ये मोस्ट डिस्ट्रक्टिव डिसीज होती है और ये सीवियर फॉर्म में आती है से फ्लावर जब ग्रोइंग कंडीशन में होता है और लगभग 20 से 30 परसेंट से फ्लावर की क्रॉप को इसकी वजह से नुकसान होता है। Then इसके जो लक्षण होते हैं तो लक्षण में डार्क ब्राउन कलर का लेसन बनता है, है पत्ती में, जो कि दो से पाँच एम एम डायमीटर का होता है। पहले वो हाइपोकोटाइल में बनता है, then cotyledon में भी वो बन जाते हैं, then जो जो पहली पत्ती होती है दूसरी पत्ती होती है उनमें भी बन जाता है। जब जैसे सीवियर फॉर्म में होती है तो पत्तियाँ पूरी के पूरी डिस्ट्रॉय हो जाती हैं और सीवियर फॉर्म में स्टेम और फ्लावर को भी अटैक करता है या उनको भी नुकसान पहुंचाता है। उसमें माइन्यूट ब्राउन कलर के डार्क ब्राउन का कलर का स्पॉट बनता है जिसमें कॉन्सेंट्रिक रिंग होती है। मैंने पहले ही बता दिया है कि जो Alternaria लीफ लीफ स्पॉट होता है उसमें कॉन्सेंट्रिक रिंग बनता है। यह ये पहचानने का तरीका है as compare to Cercospora leaf spot, ठीक है। तो इसमें जो कॉन्सेंट्रिक रिंग बनती है वो एक से दो एम एम की होती है जो पत्ती में बनती है। इसका जो सेंटर होता है वो लाइट ब्राउन कलर का होता है, जो मार्जिन होता है वो डार्क ब्राउन कलर की होती है। इसके बाद जो ब्लैक लेसन बनता है जो इलांगेटेड होता है, पीटीओल और स्टेम में बनता है। Then जो फंगस में इन्फेक्शन होता है वो फ्लावर बड में होता है, ड्राइंग हो जाता है, शेडिंग हो जाती है फ्लावर, मतलब नीचे गिर जाते हैं और कई बार इसके द्वारा सीड भी इन्फेक्टेड हो जाता है। यहाँ पे जैसे कि आपको फोटोग्राफ में दिख रहा है अल्टरनेरिया के इन्फेक्शन के द्वारा जो लीफ में एक स्पॉट बनता है जिसका कॉन्सेंट्रिक रिंग होती है और पूरा चूंकि ये लीफ को ज़्यादा अटैक करता है इसलिए पूरा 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 लीफ डिस्ट्रॉय हो जाता है और इसमें डिफोलिएशन हो जाता है। Then हम देखते हैं कि पैथोजन का करेक्टर क्या होता है। तो पैथोजन के करेक्टर में जिसका जो माइसिलियम होता है तो सब हाइलिन इंटर इन शुरू में सब हाइलिन होता है, बाद में ब्राउन कलर का हो जाता है मैच्योरिटी के टाइम पे। इसका जो कोनिडियोफोर होता है वो स्टाउट होता है, इरेक्ट होता है, रिजिड, अनब्रांच्ड और सेप्टेट, और उसमें एक या दो कोनिडिया बनते हैं क्लस्टर में। तो कोनिडिया होता है तीन से ग्यारह सेल वाला होता है, इरेगुलर शेप का होता है, लाइट ब्राउन कलर का होता है और उसमें both transverse as well as longitudinal septa पाए जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका डिसीज साइकिल कैसे चलता है। तो इसके डिसीज साइकिल के लिए जो फंगस होता है ये एक्सटर्नली सीड बर्न होता है और कई बार ये इन्फेक्टेड जो प्लांट डिब्रिस होता है उसमें भी सर्वाइव करता है। जो डिसीज जो स्प्रेड होती है वो विंड बर्न कोनिडिया के द्वारा स्प्रेड होती है। चूँकि ये डिसीज विंड बर्न कोनिडिया के द्वारा स्प्रेड होती है, इसलिए ये बहुत कम समय में ही लगभग पूरे फील्ड को जहाँ जहाँ पे क्रॉप लगा है उसको इन्फेक्ट कर देते हैं। इसके बाद हम देखते हैं इसका हम मैनेजमेंट कैसे करेंगे। तो मैनेजमेंट में हम जो इन्फेक्टेड प्लांट डिब्रिस होता है उसको हम कलेक्ट कर लेते हैं, उसको डिस्ट्रॉय कर लेते हैं। Then जो चूँकि ये डिसीज एक्सटर्नली सीड बर्न होती है, यदि हम तो यदि हम सीड को पहले ही ट्रीट कर लेंगे तब भी ये डिसीज कंट्रोल हो जाती है सोइंग से पहले। तो सीड को हम थायरम और captan at the rate of तीन ग्राम पर के जी या carbendazim at the rate of point one percent से हम ट्रीट करते हैं तो उससे भी डिसीज कंट्रोल हो जाती है। इसके बाद यदि हम हार्ड वाटर ट्रीटमेंट देते हैं सीड में at the rate of fifty degree centigrade for thirty minute, तो उससे भी डिसीज कंट्रोल हो जाती है। इसके बाद यदि हम मैंकोजेब या zineb at the rate of point two percent या carbendazim at the rate of point one percent से स्प्रे कर देते हैं तब भी ये डिसीज कंट्रोल हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट डिसीज आता है mosaic डिसीज, जो कि कुकुम्बर mosaic वायरस की वजह से होती है। तो rust में mosaic भी बहुत अधिक मात्रा में लगता है, सेफ्लावर में mosaic बहुत अधिक मात्रा में लगता है और पौधे की क्रॉप को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाता है। दस से पंद्रह परसेंट जो सेफ्लावर की यील्ड का रिडक्शन होता है वो mosaic डिसीज की वजह से होता है, यदि डिसीज सीवियर कंडीशन में आ जाती है तो। इसके सिम्टम में आता है कि हम जो कुकुम्बर mosaic वायरस होता है वो फ्लावर प्लांट को इन्फेक्ट करता है, वो यंग लीफ को शुरू में इन्फेक्ट करता है, उसमें इरेगुलर येलो और ग्रीन कलर के पैचेज बन जाते हैं, जो कि जिनमें अल्टरनेटिंग ग्रीन और येलो येलो कलर का पैचेज बनता है, जिसको इसीलिए हम इसको mosaic कहते हैं। mosaic का mosaic का डिफिनीशन ही होता है कि उसमें intermingle of the yellow and green patches are present on the leaf, तो उसमें ग्रीन और येलो कलर का धब्बा बन जाता है पत्ती में बहुत ज़्यादा, इसलिए इसको हम mosaic डिसीज कहते हैं। Then दो लीफ होती है उसमें ब्लिस्टर्ड और डिस्टार्टेड टाइप के सिम्टम आ जाते हैं और इन्फेक्टेड जो प्लांट होता है वो भी छोटा रह जाता है, उसमें स्टंटिंग आ जाती है। कई बार जो प्राइमरी लीव्स होती हैं वो भी छोटी रह जाती हैं और उसमें रोजेट लीफ बन जाती है। रोजेट लीफ मतलब वहाँ से बहुत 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 ज़्यादा लीफ निकलती हैं, बट छोटी छोटी निकलती हैं, बहुत छोटी छोटी।
इसके, इसमें जो सेकेंडरी लीफ में इन्फेक्शन होता है उसमें भी मोटलिंग टाइप के सिम्टम आ जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका डिसीज साइकिल कैसे चलता है। तो जो वायरस होता है वो बहुत सारे वाइल्ड प्लांट को इन्फेक्ट करता है और कल्टीवेटेड प्लांट को इन्फेक्ट करता है, इसलिए जो ये वायरस होता है वो दूसरे वाइल्ड प्लांट में या कल्टीवेटेड प्लांट में लंबे समय तक सर्वाइव करता है। जैसे ही सब सैफ्लावर क्रॉप ग्रो हो जाती है फिर उसको उसको ये इन्फेक्ट कर देता है। जो कुकुम्बर mosaic वायरस होता है वो एफिड के द्वारा ट्रांसमिट होता है, जिसका नाम है एम I S परसीगी। यदि हम एफिड को कंट्रोल कर लेते हैं तो ये वायरस भी कंट्रोल हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं इसका मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस कैसे चलता है। तो यदि यदि हम इन्फेक्टेड प्लांट को हम रूग आउट कर लेते हैं, डिस्ट्रॉय कर लेते हैं, तब भी ये डिसीज कंट्रोल हो जाती है। इसके अलावा जो वाइल्ड होस्ट होते हैं और कल्टीवेटेड प्लांट होते हैं, वॉलंटियर प्लांट होता है, यदि हम उनको रूग आउट करके बर्न कर देते हैं तब भी डिसीज कंट्रोल हो जाएगी। इसके अलावा यदि हम सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड जैसे कि monocrotophos at the rate of one point five M L और dimethoate at the rate of two M L per litre यदि हम स्प्रे कर देते हैं तो यदि ये फिट कंट्रोल हो जाएगी तो तो इस वायरस का ट्रांसमिशन नहीं होगा और ये डिसीज कंट्रोल हो जाती है। इसके बाद लास्ट डिसीज आता है रस्ट। जो सेफ्लावर डिसीज में, सेफ्लावर क्रॉप में जो रस्ट लगता है वो पक्सीनिया कार्थमी के द्वारा होता है, जिसको कि हम पक्सीनिया कल्की ट्रेप वैरायटी सेंट्रोडिरी या पक्सीनिया बेरुका और एसीडियम कार्थमी भी कहते हैं। जो सेफ्लावर क्रॉप में जो रस्ट लगता है वो बहुत अधिक मात्रा में नुकसान पहुंचाता है। मेनली जो रस्ट होता है वो आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में के रीजन में लगता है। यहाँ पे बहुत अधिक मात्रा में सेफ्लावर क्रॉप को नुकसान पहुंचाता है। यदि सेफ्लावर डिसीज में रस्ट शुरुआती स्टेज में लग जाता है सेफ्लावर क्रॉप में तो उससे बहुत अधिक मात्रा में पौधे की क्रॉप को नुकसान, सेफ्लावर क्रॉप को नुकसान पहुंचता है। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका लक्षण क्या क्या रहता है। तो इसके लक्षण के लिए जो फंगस रहता है मेनली कोटिलिडान और यंग लीव्स, टेंडर स्टेम और टेंडर स्टेम और अंडरग्राउंड जो प्लांट होते हैं, पार्ट्स होते हैं प्लांट के, उनको ये इन्फेक्ट करता है। इसके बाद जो फंगस होता है वो कोटिलिडान यंग लीव्स को अटैक करता है। और कोटिलिडान में हम येलो कलर का डिस्कलरेशन देख सकते हैं। इसके बाद उसमें ड्रॉपिंग और विल्टिंग कंडीशन आ जाती है। क्योंकि रस्ट का मेन सिम्टम होता है उस पर पिस्चूल बनते हैं जो कि यूरिडोसोराई होते हैं। वो चेस्टनट ब्राउन कलर के पिस्चूल बनते हैं जो कि इरम्पेंट और स्केटर्ड होते हैं पत्ती में, मतलब बहुत पत्ती के चारों तरफ फैले हुए रहते हैं, सारे मतलब पत्ती के पूरी सरफेस में फैले हुए रहते हैं। यदि लेटर बाद के सीजन में इन्फेक्शन हो जाता है तो इसमें ब्लैक कलर के टेलियोसोराई बनते हैं और वो भी बहुत अधिक मात्रा में पत्ती में फैलते हैं। जब यदि ये डिसीज सीवियर कंडीशन में आ जाती है तो स्टेम और यहाँ तक कि फ्लावर को भी इन्फेक्ट कर देते हैं।
यदि एक हाइपोकोटाइल में इन्फेक्ट करते हैं तो उसमें हाइपरट्रॉफी सिम्टम आ जाता है और उसमें माइसिलियम का इक्विमेशन आप लोग बड़ी आसानी से फील्ड पे, फील्ड कंडीशन पे देख सकते हैं। इसके बाद यदि ओल्डर प्लांट में स्टेम गर्डिंग टाइप का सिम्टम आ जाता है कि स्टेम में भी सूखने लग जाता है, उसमें भी पिस्चुल बन जाते हैं। और यदि ये अंडरग्राउंड पार्ट को इन्फेक्ट करता है जिसमें कि रूट्स आता है तो रूट में टैप रूट और लेटरल रूट दोनों को इन्फेक्ट कर देता है। जैसा कि आपको फोटोग्राफ में दिख रहा है, फोटोग्राफ में दिख रहा है कि इसमें जो पिस्चुल बनते हैं, हैं वो लोअर सरफेस में बहुत अधिक मात्रा में बनते हैं, पूरी की पूरी लीफ को इन्फेक्ट कर देते हैं और पत्तियों में प्रीमेच्योर ड्रॉपिंग हो जाती है, येलोइश हो जाती हैं, पत्तियां मर जाती हैं। Then हम देखते हैं, देखते हैं कि पैथोजन का कैरेक्टर कैसा कैसा रहता है। तो ये जो <coughs> सेफ्लावर rust हो जो rust pathogen obligate parasite होता है और ये ऑटोसियस rust होता है सेफ्लावर rust. ऑटोसियस का मतलब होता है कि ये rust पक्सीनिया पैथोजन सिर्फ सेफ्लावर क्रॉप को में ही अपनी लाइफ कंप्लीट कर लेता है, उसको अल्टरनेट या कोलेटरल होस्ट की ज़रूरत नहीं होती। रेडियल जो टेलियल स्टेज होती है और पिग्निडियल और एशिया एरियल स्टेज को अभी तक खोजा नहीं गया। यूरिडोस्पोर सिंगल सेल वाला होता है, लाइट ब्राउन कलर का होता है, इचुनुलेट होता है। Then teliospore होता है जो ग्लोबोज और इलिप्सॉइड होता है, दो सेल वाला होता है, चेस्टनट ब्राउन कलर का होता है और उसमें हाइलिन पेडिसल पाए जाते हैं। Then हम देखते हैं कि इसका डिसीज साइकिल कैसे चलता है। तो इसके डिसीज साइकिल के लिए जो फंगस होता है वो सीड में लंबे समय तक सर्वाइव करता है या फिर इन्फेक्टेड प्लांट डेब्रिस जो सॉइल में पड़े रहते हैं उनमें ये पैथोजन लंबे समय तक सर्वाइव करता है। ये लगभग दो से चार साल तक जो टेलियो, टेलियोस्पोर के रूप में ये इन्फेक्टेड प्लांट डेब्रिस और सीड में सर्वाइव करता है। फंगस जो रहते हैं यूरिडियल और टेलियल स्टेज कोलेटरल होस्ट में जैसे कि कार्थेमम और ऑक्सीकेंथा में बनाते हैं, प्राइमरी सोर्स ऑफ इन्फेक्शन का कार्य करते हैं क्योंकि इसमें डार्मेंट टेलियोस्पोर लंबे समय तक सर्वाइव करते हैं। इसके बाद जो इसका सेकेंडरी स्प्रेड होता है वो विंडबर्न यूरिडोस्पोर के द्वारा होता है। Then हम देखते हैं कि इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे। तो मैनेजमेंट के लिए हम रेजिस्टेंट वैरायटी ग्रो करेंगे जैसे कि सगरा मुत्तेलाउ, then मंजीरा और A P R R three A resistant variety हैं rust of safflower के लिए। यदि हम इनको ग्रो करते हैं तो ये डिसीज नहीं लगती है। Then यदि हम सीड को हम thiram captan at the rate of three gram per K G और carbendazim at the rate of two gram per K G से हम सीड ट्रीटमेंट दे देते हैं तो उससे भी ये डिसीज कंट्रोल हो जाती है। Then यदि हम इन्फेक्टेड प्लांट डिब्रिस को हम रिमूव कर देते हैं सॉइल से तो, तो इससे भी इनाकुलम कम हो जाता है और डिसीज कंट्रोल हो जाती है। यदि हम कोलेटरल होस्ट को भी रिमूव कर देते हैं, रोग आउट कर देते हैं तो डिसीज कंट्रोल हो जाती है। इसके अलावा हम बेटेबल सल्फर या mancozeb at the rate of point two percent को हम स्प्रे कर देते हैं फील्ड कंडीशन में तो rust of safflower disease control हो जाती है। तो आज हमने चार डिसीज पढ़ी, यदि आपको इन डिसीज में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। इसके बाद हम आपको एक्सरसाइज देंगे, तो आप लोग सैफ्लावर फील्ड पे जाइए और वहाँ पे सैंपल कलेक्ट करिए, डिसीज सैंपल देखिए और on the basis of symptom आपको डिसीज आइडेंटिफाई करना है और हर्बेरियम फाइल बनानी है। इसके अलावा आपको लाइव कंडीशन में आके इसका स्टेन स्लाइड बनाना है और जो पैथोजन है इनको आइसोलेट करना है। Then आपको on the basis of symptom disease को पहचानना भी आना चाहिए कि कौन से सिम्टम पे कौन सा डिसीज है और उसके लिए जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है कौन कौन सा है। Then what are the learning outcome of the today lecture. आज के लेक्चर का लर्निंग आउटकम क्या है? तो लर्निंग आउटकम के लिए हम हमने आज चार डिसीज पढ़ी, rust पढ़ा हमने, mosaic पढ़ा, then Alternaria leaf spot पढ़ा, यदि wilt पढ़ा। तो इसमें आपको कोई भी, तो इसमें हमने इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है, उसके कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है, सिम्टम क्या है, उसका लाइफ साइकिल कैसे चलता है, उसका पैथोजन का करेक्टर क्या है, हम लास्ट हम उसका डिसीज को हम निराकरण कैसे करेंगे, उसको हम हमने आज पूरा बता दिया। Then हमने ये भी बताया कि on the basis of symptom, symptom के आधार पर आप डिसीज को कैसे आइडेंटिफाई करोगे। तो ये आज के लेक्चर का लर्निंग आउटकम है। Then what are the research scope of the today lecture. आज के लेक्चर का रिसर्च स्कोप क्या है? तो स्टूडेंट दो तीन रिसर्च प्लान कर सकते हैं सैफ्लावर क्रॉप के लिए डिसीज में। तो to develop eco friendly management of the disease, तो इसमें स्टूडेंट इफिशियंट ट्राइकोडर्मा और सुडोमोनास स्ट्रेन को सजेस्ट कर सकते हैं प्राइमर के लिए, जो फंगस और बैक्टीरियल पैथोजन को रोकता है बायोलॉजिकल कंट्रोल के रूप में। Then student survey and screening भी प्लान कर सकते हैं चंबल रीजन में। Then sample collect कर ले के वो आइसोलेट कर करके ये बता सकते हैं कौन सा आइसोलेट मोस्ट वायरुलेंट है पर्टिकुलर डिसीज के लिए, कौन से रीजन पे। Then एक और एक्सपेरिमेंट प्लान कर सकते हैं कि on the basis of frozen food technique वो best botanical extract select suggest कर सकते हैं कि ये बॉटनिकल एक्सट्रैक्ट पर्टिकुलर पैथोजन को अच्छे से कंट्रोल कर रहा है। Then a reference है जहाँ से हमने अपना प्रेजेंटेशन तैयार किया है। तो यदि आपको ज़्यादा और भी स्टडी करनी है तो आप ये बुक और I C R E course refer कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं। यदि आपके लेक्चर आ, आ, आज का वीडियो देखने के बाद यदि आपको कोई भी डाउट्स आते हैं तो आप हमको वेबिनार क्लास में या फिर पर्सनली हमको कॉल करके पूछ सकते हैं पूछ सकते हैं। हम आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ हम लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Best of luck.